प्रेक्टिस करेंगे इसमें हम जनरल साइन्स के प्रश्णों पर तो जले श्टार्ट करते हैं प्लेलिस्ट इस टैस्स सीरीज की बना रखे हैं महां पर आप टैस्स नंबर बन से लेकर 27 तक पहुं सकते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लेंगे आप सब्सक्राइब क साथ बताए कौन सा करेक्ट है डाइनमो यांत्रिक उर्जा को विद्धूत उर्जा में परिवर्तित करता है यानि काइनेटिक एनरजी को इलेक्ट्रिक एनरजी में चेंज करता है डाइनमो पहला स्टेटमेंट यह गयता है और दूसरे स्टेटमेंट है माइक्रोफोन ध् उसको अब आज जो है धनी उर्जा में परिवर्तित हो जाती है ठीक है उसको कम ज्यादा कर सकते हैं तो बिल्कुल यह करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेट्मेंट सी है इस कांसर नमबर टूपर आजी है पृत्वी की सत्य से उपर या नीचे जाने पर गुर्त्य तुरण या इनमें से कोई नहीं पृत्वी की सत्य की बात हो रही है सर्फेज पृत्वी की सत्य से उपर या नीचे जाने पर गुर्त्य तुरण का मान जो है वो घड़ता है ठीक है यह है इसका अंसर और पोल्स पर अधिक्तम होता है तो प्रत्वी की सत्य से उपर या नीचे जाने प आई क्वेटर पर कोश्यों नुम्बर थरी पर आज़ी निम्लिकीत कत्मा पर विचार करेंगे दो स्टेट्मेंट के सार बताई कौन सा करेक्ट है जब एक लिफ्ट ऊपर की तरफ जाती है तो लिफ्ट में इस्थित कोई पिंड उसका भार जो है वो बढ़ा हुआ प्रतीत ह होता है यदि लिफ्ट नीचे उतरते समय लिफ्ट का गुर्त्य तुरण तुरण से अधेक हो तो लिफ्ट में इस्थित पिंड उसकी फर्स से उठकर उसकी छत से जा लगेगा बता यह कौन सा क dependent है यह दोनों के दोनों करीक्ट है ठीक है तो देखे अपरोग तो दोनों के दोनों statements हाई है जब लिफ्ट उपर की और जाती है तो लिफ्ट में इस्थित पिंड का भार जो है वो बढ़ा हुआ पुरतीत होता है जब नीचे आती है तो घटावा पुरतीत होता है तो नीचे आती है तो महसूस किया होगा अपने नमबर फोर पर आजिए हाइड्रोलिक प्रेस किस नियम पर कार करता है हाइड्रोलिक प्रेस हो गई हाइड्रोलिक ब्रेक हो गई यह सब पास्कल के नियम पर काम करते है तो हाइड्रोलिक प्रेस हो गया हाइड्रोलिक ब्रेक हो गया हाइड्रोलिक लेफ्ट यह सब के सब पा पानी में तेरती है तो उसके आयतन का कितना भाग पानी के उपर रहता है एक बटे पांच एक बटे आठ एक बटे नो एक बटे दस एक बटे दस तो जब बर्फ पानी के समुद्र के पानी में तेरती है तो उसके आयतन का एक बटे दस भाग जो है वो पानी के उपर रहता है नमबर शिक्स पर आज़िए एक आदर्ष तरल की श्यानता यानी विस्कोसिटी कितनी होती है देखिए अगर आदर्ष तरल है तो लिक्विट फर्म में होगा ठीक है जमा हुआ तो होगा नी वो तो सून ने होगी उसकी तो देखिए तरल का वहगुण जिसके करन तरल की विभिन परतों के मध आपेक्षिक गती का विरोध होता है श्यानता कहलाता है श्यानता केवल द्रब तथा गैस का गुण है आदर से तरल की श्यानता जीरो होती है घर में जो मस्टर्ड ओयल होता है उसकी श्यानता बढ़ी च train संथ नाटर बढ़ने पर द्रब की स्यानता विसकोसिटी गहटती यह थीज़त कम उसका उठीओ और तो बढ़ने पर द्रब वीजाती है जबके गैसों की बढ़ जाती है को इस कजिये चंद्रमा प्रवर्थ प्रकॉस को पर्थवी rehe तक आने में कितने सेकिंड लगते हैं, दो सेकिंड से तो कमी लगते हैं, यह साहि उत्तर इसका, 1.25-2.8 सेकंड, तो देखे, अगर प्रकास सूर से आएगा, प्रकास को सूर से पृथवी तक आने मौसतन कितना समय लगता है, 8 मिनट 16.6 शेकंड, और चंद्रमा से परावरतित होकर ठीक है? ये जो प्रकास है सूर से वो चंद्रमा पर गया चंद्रमा से पृत्वी पर आने में जो समय लगता है वो एक दसमलग दो आट सेकंड का समय लगता है नमबर नाइन पर आजए ये पर विचार करेंगे पहले statement है निकट द्रश्टी दोस में लैंस की गोलाई बढ़ जाती है और निकट द्रश्टी दोस में लैंस की छमता भी बढ़ जाती है यह दोनों के दोने statement करेक्ट है तो निकट द्रश्टी दोस या मायोपिया से ग्रसित व्यक्ति नजदी की वस्तू देख लेता है पर दूर इस दोस में लैंस की गोलाई बढ़ जाती है और लैंस की छमता भी बढ़ जाती है लैंस की फोकस दूरी इसमें घड़ जाती है तीन चे याद रखनी है लैंस की गो के लिए अवतल लेंज का पुरियोग किया जाता याद रखेंगे दस्वा प्राशन है निम्लिखित कत्नों पर विचार करेंगे दो स्टेट्मेंट के साथ पताए कौन सा करेक्ट है जरा दरस्टी दोस में ब्रधावस्ता के करण आख की सामजस से शमता घट जाती है या सलता है भी बिए तरह को स्टेट्मेंट चाहिंगे दोनों स्टेट्मेंट है कि यारवा प्राशन है निम्लिखित कत्नों पर विचार करेंगे पहला स्टेट्मेंट विद्धुत्धाला एक सदीस राशी है विद्धुत्धारा का साई मत रखें एंपयर एक्जाम में विद्दुधारा की देशा धन आवेश की गती की देशा की और मानी जाती है और इसका जो इसा इसा ही मातरक है वह एंप्यार है और विद्दुधारा एक अदेश राशी है ना की सदेश कोश्चन नमबर बारे पर आजए नमलिकित मैसे कार्बन पेपर के अविश्कारक कौन है कार्बन पेपर के अविश्कारक है रॉल्फ बेजबुड अप्सन नमबर ए तो कार्बन पेपर के अविश्कारक रॉल्फ बेजबुड थे और इनका संबंध है इंग्लेंड से प्रियोक किया जाता है मंदक रियक्टर में न्यूट्रान की गती को धीमा करता है पेलकुल यह करेक्टर दोनों के दोने स्टेट्मेंट C है इस गांसर परशन नुबर 15 पर आजएए घुलनशील नमक मिलाने पर जल का प्रश्ट तनाब घट जाएगा बढ़ जाएगा जीरो हो जाएगा प्रभाब नहीं पड़ेगा प्रभाब तो पड़ेगा घुलनशील नमक मिलाने पर जल का प्रश्ट तनाब जो है वो बढ़ जाता है तो घुलन शील नमक मिलाने पर जल का प्रश्ट तनाब बढ़ जाता है StarAH. स्टेंसन नंबर सिक्ष्टीन पर आजए नम्हें से कौन साइश स्टेटमेंट जो है वह गलत है टाइफाइड होना एंथ्रेक्स होना मुहासे निकलना वेक्टिरिया के करन डेंगु खासी जुखाम इंफ्लूएंजा वायरस सामाने तचारोग फंजाई यानि फंगास निंदरालू व्याधी होती है ट्रिप्नौसोमा प्रोटो जोह से ्टिका है यह डेफ्रेंस थोड़ा अलग-अलग है हैं दोनों प्रोटो जोह ग्वववा लेकिन लीश मानिया त्रिप्न सोमा प्रोटो जोह काला आजार बड़ा िस्टों कके लीस मानिय प्रुटोजवा से हो से सेवंटीन नम्लेकी पार्विचार करें गया धॊनी तरंगे अनुधार तरंगे देखे दोनी तरंगे अनुधैर तरंगे है पहला स्टेटमेंट ये लिखा है अनुप्रस्त अगर होता तो गलत हो जाता स्टेटमेंट सही है धोनी तरंगे यांतरिक तरंगे भी हैं दोनों के दोनों का रखता है तो उसी है इसका अंसर तो धोनी तरंगे यांतरिक तरंगे ह लिए माध्यम की अवश्रक्ता होती है प्रकाश वैद्धूत प्रभाप की खोज निम्ले के दमें से किस ने की थी खोज की बात हो रही है इसका उत्तर है हेंरेज रुडॉल्फ हर्ज ने ऑप्सन नमबर ए तो हेंरेज रुडॉल्फ हर्ज ने प्रकाश वैद्धूत प्रभाप की खोज की जिसकी बाद में अलवर्ट अइंस्टाइन ने व्याख्या की और आबर्ती के ऐसाई मद्रक का नाम जो है इनहीं के नाम पर हर्ज रखा गया इन्होंने ही जे सी मैक्सवेल के विद्धो चुम्ब के सिर्दान्थ की प्रियोगोदारा पुष्टी की हेंरेज रुडॉल्फ हर्ज ने नमबर नाइटीन पर आज़िए ध्वनी का वहलक्षन जिससे उसके मोटे होने या पतले होने का निर्धान होता क्या कहलाता है क्या कहलाता है तरंक धार तो नहीं कहलाता आबरती नहीं है तारत पिच वहलता है इसको इंगलिस में देखे ध्वनी का वहलक्षन जिससे उसके मोटे आपतले होने का निर्धान होता है तारत पिच दूसरे सब्दों में किसी उतसर्जे तो ध्वनी की आपरती को मस्तिक से जिस प्रकारन हो उसे तारत पिचते है यदि आपरती उच है तो तारत भी उचा होगा यदि आपरती निम्न है यानि फ्रिक्वेंसी निम्न है ध्वनी की तो तारत भी निम्न होगा नमबर 20 पर आज़े है धुनी की चाल के संदर में निम्लेखित कत्नों पर विचार करेंगे पहला statement है धुनी की चाल प्रकास की चाल से कम होती है बहुत कम होती है सही है statement ठोस से गैसी अवस्ता की और जाने पर धुनी की चाल बढ़ती है देखें धुनी की चाल ऐसे कम होती है ठोस, उसके बाद द्रब और फिर उसके बाद गैस, यानि सबसेदिक ठोस में होगी, उससे कम द्रब में होगी और उससे कम गैस में होगी, तो यह तो गलत हो गया फर माध्यम का अताब बढ़ाने पर धनी की चाल भी बढ़ जाती है, यह सही है तो सेकंड वाले को अलिबनेट कर दीज़े, जहां जहां दो है वो नहीं होगा कि वाल एक और तीन हो जाएगा, इसका अंसर सी, तो पहला और तीसरा प्रिंटिंग में भी पहला और तीसरा सही है जबकि दूसरा गलत है, तो धनी की चाल है, वो घड़ जाती है, सबसे अधिक ठोस में होती है, उसके बाद द्रब में और सबसे कम होती है गैस में, तो जनरल साइंस के ये 20 प्रशन थे, इनकी प्रेक्टिस एक बार कर लेज़ेगा धन्यवाज, जितने भी स्टुडेंट, UK, PSC, Upper PCS वाले हैं, वो इस टेस्ट सीरी से प्रेक्टिस करते रहे हैं, इसके GS के प्रश्टों से, जो UP वाले कल्चर के प्रश्ट है, उनको छोड़ देजेगा